नमस्कार दोस्तों, हेलो एवरीवन, modern history की एक और वीडियो में आपका स्वागत है। और इस वीडियो में हम लोग देखेंगे swadeshi movement, स्वदेशी आंदोलन के बारे में, जो कब हुआ है, वो हुआ है आपके 1905 में। इसके पहले की वीडियो में हम लोगों ने बंगाल के विभाजन के बारे में बात करी है, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो एक बार देख लीजिएगा। पूरी प्लेलिस्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, क्योंकि जो सारे टॉपिक्स है वो इंटरकनेक्टेड है। जब बंगाल का विभाजन की घोषणा हुई उसी के बाद में चालू हुआ आपका स्वदेशी आंदोलन, ठीक है। तो दोनों टॉपिक इंटर रिलेटेड है। साथ ही साथ में जो स्वदेशी आंदोलन, इससे आपके UPPCS 2024 में क्वेश्चंस भी काफी सारे बन सकते हैं, तो इस टॉपिक को आप अच्छे से फॉलो करिएगा और पुरानी वीडियोस भी देख लीजिएगा। अब ये वीडियो चलेगी कैसे, पहले हम लोग फैक्ट समझेंगे, कंसेप्ट समझेंगे स्वदेशी आंदोलन के बारे में, और फिर देखेंगे हम लोग पिछले सालों के जो प्रश्न है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, जो यूपीपीएससी और बाकी पीसीएस के एग्जाम्स में आए हैं, जो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। चलिए इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले विभाजन को लेके आपको जो तीन तारीख है वो बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है, तीन जो आपको आपका टाइम है, ठीक है। सबसे पहले कि जो विभाजन का जो डिसीजन था उसको सार्वजनिक कब करा गया, पब्लिक कब करा गया, मतलब लोगों को कब बताया गया, वो बताया गया था आपके काफी पहले बता दिया गया था, दिसंबर 1903 में, ठीक। एक तो ये इंपॉर्टेंट हो जाती है। फिर आपका असल में घोषणा कब करी गई कि हाँ अब हम जा ही रहे हैं विभाजन करने, तो वो करी गई है आपकी जुलाई 1905 में, इसके दो साल बाद, ठीक है। तो दो साल का इसमें आपको गैप दिखेगा। फिर असल में विभाजन कब हुआ, किस दिन वाकई विभाजन कर दिया सरकार ने, तो वो कराया आपके 16 अक्टूबर 1905 में। तो ये जो तीन तारीखें हैं आपकी ना, ये तीन तारीखें काफी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, ठीक। अब जो पहले की जो दो डेट्स हैं आपकी, दिसंबर 1903 जब सार्वजनिक करा गया था और जब आपका घोषणा करी गई वो 1905, इस समय पे आंदोलन चला है, किसका, विभाजन के खिलाफ आंदोलन चला है, उसमें ये किसके नेतृत्व में चला है, वो चला था आपके उदारवादियों के नेतृत्व में, जो मॉडरेट्स थे आपके, ठीक। और फिर 1905 के बाद में जो भी आंदोलन चलेगा उसमें किसका वो रहेगा, आपका लीडरशिप किसकी रहेगी, किसका नेतृत्व रहेगा, वो रहेगा आपका जो एक्सट्रीमिस्ट थे, जो गर्म दल थे, उनका उसमें लीडरशिप रहेगी, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखिएगा। अब आगे हम देखते हैं 1903 से लेके 1905 के समय, अच्छा जो उदारवादी लोग थे उनका समय कब था कांग्रेस में, शुरुआत के जो 20 साल थे, 1885 से लेके 1905। लेकिन 1903 के बाद जो विभाजन के खिलाफ आंदोलन करना था उसमें शुरू में जो नेतृत्व दिया है वो किसने दिया, उदारवादियों ने दिया। उसमें भी तीन नाम काफी इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, ध्यान रखिएगा, के के मित्रा और आपका हो गया पृथ्वीश चंद्र राय, ठीक है, पृथ्वीश चंद्र राय, ये तीन नाम है बहुत इंपॉर्टेंट है।
अब इन्होंने आंदोलन में करा क्या, इनका आंदोलन का तरीका जो है पहले जो बताया था वही सेम रहा कि याचिका भेजी किसको, ब्रिटिश सरकार को भेजी, जो इंग्लैंड में ब्रिटिश सरकार थी उसको भी भेजी, भारत में जो वाइसरॉय थे उनको भी याचिका भेजी कि ये मत करिए सर, ये चीज़ गलत हो रही है, विभाजन ना करिए, ठीक। और फिर आपकी जो पब्लिक मीटिंग्स थी, सार्वजनिक बैठक, तो ये इनका तरीका था। अब इस समय पे इन्होंने इनके जो कुछ अखबार थे जिसमें इन्होंने ये लिखा कि विभाजन जो है गलत है, ताकि इसलिए लिखते थे कि जो इंग्लैंड में भी लोग बैठे हैं, जो वहां पे सरकार है, उनको समझ में आए कि जो विभाजन कर रही है यहाँ पे वाइसरॉय जो कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं। तो ये प्रेशर बनाना चाहते थे, कैसे, एक शिक्षा के माध्यम से कि न्यूज़पेपर में राइटिंग करेंगे, ठीक है। इस समय पे वाइसरॉय, वाइसरॉय कौन है आपके, वो है आपके लॉर्ड कर्जन, पिछली वीडियो में बता दिया था, ठीक है। और इस समय पे आपके जो समाचार पत्र हैं वो कौन कौन से, तीन जो सबसे इंपॉर्टेंट है ध्यान रखिएगा, समाचार पत्र पूछ सकता है कि इस कार्यकाल में कौन से थे, तो वो है आपका हिताबड़ी, फिर संजीवनी और फिर बंगाली, ठीक है। हिताबड़ी, संजीवनी और बंगाली, तीन अखबार हैं, ठीक है, ध्यान रखिए। अब आपका असल में जो स्वदेशी आंदोलन मूवमेंट जो स्टार्ट हुआ है, मैंने आपको अभी बताया जुलाई 1905 में सरकार ने क्या करा, जो ब्रिटिश सरकार थी इंडिया में वाइसरॉय, उन्होंने घोषणा कर दी कि हाँ अब हम करने जा रहे हैं। जुलाई 1905, उसी के कुछ दिन बाद अगस्त में ही स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत हो गई थी, स्वदेशी आंदोलन की, ठीक। कब हुई है, 7 अगस्त 1905, ये तारीख तो याद कर लीजिए क्योंकि आपसे आयोग जो है तारीख आपसे पूछ सकता है, क्योंकि अब इस टाइम पे क्या फैक्ट भी पूछता है, कंसेप्ट भी पूछता है। पहले क्या था, सिर्फ फैक्ट पूछता था आयोग, अब क्या है आधा फैक्ट कर दिया है आधा कंसेप्ट कर दिया है, तो फैक्ट भी याद रखना है। कब हुआ स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत, 7 अगस्त 1905, इसके कुछ ही दिनों बाद, ठीक। मीटिंग कहाँ पर हुई थी, वो हुई थी आपके कलकत्ता टाउन हॉल में, कलकत्ता टाउन हॉल में, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखिए, ठीक है। अब हुआ क्या, जैसे ही 16 अक्टूबर, हम एक कार्य टाइम के हिसाब से चल रहे हैं, पहले हमने बात करी जब सार्वजनिक करा गया डिसीजन, कब करा गया था, जुलाई में, जुलाई आपका नहीं जुलाई नहीं, माफ कीजिएगा, आपका करा गया दिसंबर 1903 में। उसके बाद हमने पहले देखा उदारवादी लोग का आंदोलन विभाजन के खिलाफ, फिर हमने देखा जब जुलाई 1905 में वाकई घोषणा कर दी, उसके बाद में स्वदेशी आंदोलन स्टार्ट हुआ। फिर क्या हुआ, फिर आपका 16 अक्टूबर को, 16 अक्टूबर 1905 को वाकई विभाजन हो गया। अब उस समय पे क्या था, ये दिन को बंगाल में शोक दिवस के तौर पे मनाया गया, मॉर्निंग डे की भैया जो है काफी ज्यादा गलत हो रहा है, शोक का दिवस है। अब उस समय पे रविंद्रनाथ टैगोर, जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो ये है, रविंद्रनाथ टैगोर ने उस समय रचना करी थी किसकी, अमार सोनर बांग्ला की, ठीक है, अमार सोनार बांग्ला, ये दिखेगा आपको अमार सोनार बांग्ला, ये उस समय पे इस गीत की रचना करी गई थी। ये बाद में जाके बांग्लादेश, जब बांग्लादेश उन्नीस सौ इकहत्तर नाइनटीन सेवेंटी वन में पूर्वी पाकिस्तान जो था वो बांग्लादेश बना था, तब बांग्लादेश का ये बन गया आपका राष्ट्रगान, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अमार सोनार बांग्ला की जो रचना हुई है वो कौन से टाइम पे हुई है, वो स्वदेशी आंदोलन के दौरान में ही हुई है, ठीक है। किसने, रविंद्रनाथ टैगोर ने करा। फिर उस समय पे लोगों ने एक दूसरे को राखी भी बांधी, एकता दिखाने के लिए, यूनिटी दिखाने के लिए, ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है आपका।
फिर आपका आंदोलन हो रहा था, आंदोलन सिर्फ बंगाल तक नहीं था, बाकी और जगहों पे भी गया था। बाकी जगहों पे किसका किसका किसके किसके अंदर में गया, कौन किसके किसके लीडरशिप के अंडर में था, किसका किसका नेतृत्व था, वो देखते हैं। तो देखिए पूना और बॉम्बे अगर की हम बात करें तो वहाँ पे नेतृत्व था आपका तिलक का, बाल गंगाधर तिलक, क्योंकि वहीं से आते थे। पंजाब में दो लोगों का था, कौन? लाला लाजपत राय और अजीत सिंह, दोनों इंपॉर्टेंट है, नाम याद रखिएगा। आपका पुणे और बॉम्बे में तिलक के और पंजाब में लाला लाजपत राय और अजीत सिंह। दिल्ली में कौन थे? वो थे आपके सैयद हैदर राजा, ठीक। और मद्रास में भी नाम ध्यान रखिएगा, कौन है? चिदम्बरम पिलाई। ये नाम आपको सब ध्यान रखने हैं। पूना में आपके तिलक हो गए, पंजाब में लाला लाजपत राय और अजीत सिंह, दिल्ली में सैयद हैदर राजा और मद्रास में आपके चिदम्बरम पिलाई। काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर 1905 के बाद में क्या हुआ, जो आंदोलन था उसका नेतृत्व किसके पास आ गया? वो आ गया आपके जो एक्सट्रीमिस्ट थे, जो गरम दल थे। अच्छा, गरम दल लोगों के लिए और भी नाम है, एक जैसे उग्रवादी नाम है, चरमपंथी भी नाम है, तो ये सब नाम ध्यान रखिएगा। जब मैं वीडियो बनाई थी एक्सट्रीमिस्ट वाली बन रखी, उसमें सब बताया था। उसके बाद में जो विभा-, जो विभाजन विरोधी आंदोलन था उसका नेतृत्व इनके पास आ गया। अब इनके तरीके क्या था, पहला तो यही था पैसिव रेसिस्टेंस, निष्क्रिय प्रतिरोध। इसको एक और चीज बोली जाती है अहिंसात्मक प्रतिरोध, ठीक है। इसका मतलब ये होता है कि ये लोग कहेंगे सरकार से कि आप जो कानून बना रहे हो हम उस कानून का पालन नहीं करेंगे बिल्कुल भी, लेकिन अहिंसात्मक इसलिए क्योंकि हम वायलेंस, हिंसा का यूज बिल्कुल नहीं करेंगे, हिंसा बिल्कुल नहीं करेंगे। जैसे सरकार ने कानून बनाया कि आपको इतना इतना टैक्स देना, तो ये बोल देंगे नहीं हम इतना टैक्स नहीं दे पाएंगे। उन्होंने बोला कानून वो आ, नमक आपको कोई और नहीं बना सकता, उन्होंने बोला नहीं हम तो बनाएंगे, हम आपका कानून तोड़ेंगे, सिर्फ बस हिंसा का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो पहला आपका तरीका इनका था पैसिव रेसिस्टेंस, निष्क्रिय प्रतिरोध। फिर आपका हो गया बॉयकॉट, बहिष्कार करना। अब इन्होंने क्या कहा, जो बाहर से कपड़ा आ रहा है विदेश से, इंग्लैंड वालों से जो क्लोथ आ रहा था कपड़ा, उसका बहिष्कार करना है। फिर बाहर से नमक भी आती थी, चीनी भी आता था, जो जो चीज़ें आ रही हैं सबका बहिष्कार करना है और स्वदेशी जो प्रोडक्ट है जो भारत में बन रहा है सामान, उसका इस्तेमाल करेंगे। फिर त्योहारों का इस्तेमाल करा, सबसे ज़्यादा अच्छा त्योहारों का इस्तेमाल करा था तिलक ने। अब था क्या, स्वदेशी आंदोलन को और लोगों तक पहुंचाना था कि लोग इससे जुड़े। अब लोगों को कहाँ पे सबसे ज्यादा लोग इकट्ठे कहाँ पे होते हैं, वो त्योहार के टाइम पे ही होते हैं। तो तिलक ने कहा, बाल गंगाधर तिलक ने, कि जो गणपति त्योहार हो रहा है आपके महाराष्ट्र में, जो शिवाजी फेस्टिवल हो रहे हैं, गणपति फेस्टिवल, शिवाजी फेस्टिवल, तो उन्होंने क्या करा, इन जो त्योहार थे इसमें लोग आते थे, तो यहाँ पे इन्होंने स्वदेशी आंदोलन के बारे में लोगों को बताना शुरू करा और साथ साथ में अंग्रेजों के खिलाफ भी बताना शुरू करा। तो ये तीन तरीके इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा। अब जो आपके गरम दल थे एक्सट्रीमिस्ट, इनका ये कहना था कि चलिए विभाजन के खिलाफ में आंदोलन चल रहा है, एंटी पार्टीशन, साथ साथ में स्वदेशी आंदोलन भी चल रहा है, हम ये चाहते हैं कि आप इस आंदोलन को क्या कर दो, एक बहुत बड़ा आंदोलन बना दो और इससे क्या करो, अब सीधा सीधा आजादी मांग लो। मतलब इनका कहना था आंदोलन चल रहा है आपका, सरकार के खिलाफ की विभाजन जो है आपने गलत करा है। अब क्या करो, जो आंदोलन है मैं जनता को जोड़ते रहो जोड़ते रहो, साथ ही साथ में आंदोलन को एकदम <clears throat> बदल दो किसमें, आज़ादी के आंदोलन में। और इनका ये कहना था कि अब देखना आज़ादी हमें मिल जाएगी। लेकिन जो आपके उदारवादी थे वो इनके तरीके से खुश नहीं रहते थे, ठीक है। चलिए, तो ये तो हो गया आपके एक्सट्रीमिस्ट की बात। अब हम देखते हैं लोगों ने, अच्छा पहली बार ये था कि लोगों ने, काफ़ी लोगों ने हिस्सा लिया, अलग अलग जो सेक्शन थे, अलग अलग ग्रुप जो लोग थे, सबने हिस्सा लिया इस आंदोलन में, ठीक। सबसे पहले जो विद्यार्थी थे आपके स्टूडेंट्स, उन्होंने भी काफ़ी हिस्सा लिया है। कहाँ कहाँ से, जैसे आपके बंगाल से हो गया, पूना से, गुंटूर से, मद्रास से और सेलम से, ठीक है। यहाँ यहाँ से बहुत जगह हिस्सा लिया आपका। सेलम, मद्रास, सेलम तमिलनाडु में आता है, गुंटूर जो है आपका वो आंध्र प्रदेश में है, ध्यान रखिएगा, पूना आपके महाराष्ट्र में। अब जब विद्यार्थी लोग आंदोलन में हिस्सा ले रहे थे, अंग्रेजों ने काफ़ी ज़्यादा इनके ऊपर जो कठोर कदम है काफ़ी उठाए। जैसे बोला कि जो जो विद्यार्थी ले रहे हैं, अगर पहचान हो गई तो सरकारी नौकरी है उससे हम आपको कर देंगे डिस्क्वालीफाई, मतलब आप सरकारी नौकरी के लिए एलिजिबल ही नहीं हो, मतलब पेपर भी नहीं दे सकते हो। तो मतलब ऐसे करके काफ़ी ज़्यादा हार्श स्टेप्स उठाए थे अंग्रेजों ने। और बोल दिए जैसे मान लो किसी यूनिवर्सिटी से अगर आ रहे हो, अगर पहचान हो गई तो उस यूनिवर्सिटी को जो हम सहायता देते हैं पैसे के तौर पे वो भी देना बंद कर देंगे। साथ साथ में महिलाओं ने भी काफ़ी हिस्सा लिया, जो आपके मिडिल क्लास महिलाएं थी, जो हाउस वाइफ रहती थी, वो भी काफ़ी इस आंदोलन में आई। और यहीं से होगा कि इस इसी आंदोलन से महिलाओं की जो भागीदारी होगी, जो राष्ट्रीय आंदोलन चल रहा है, अब ये समझिए राष्ट्रीय आंदोलन ये पूरा चल रहा है, उसी के अंदर में एक स्वदेशी आंदोलन चल रहा है, ठीक है। स्वदेशी आंदोलन में पहली बार महिलाओं ने आपका हिस्सा लिया, अच्छे से लिया, मिडिल क्लास महिलाओं ने जो हाउस वाइफ थी। और साथ साथ में अब जो है आगे जो राष्ट्रीय आंदोलन होगा उसमें भी महिलाओं की भागीदारी हम देखेंगे काफ़ी। अगर मुस्लिम लोगों की बात करें तो जो ज़्यादातर मुस्लिम्स थे वो इस आंदोलन से दूर रहे, उन्होंने हिस्सा नहीं लिया। क्योंकि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था जब आंदोलन, जब ये विभाजन हुआ और पूर्वी बंगाल बन रहा था, जब उसमें मेजोरिटी किसकी थी, मुस्लिम लोगों की थी। वो लोग खुश थे कि वो लोग चाहते थे कि हाँ एक अलग से हमारा एक राज्य बना दो, एक प्रांत बना दो जिसमें हम क्या बहुमत में हो, तो हमारी जो शिक्षा है, आर्थिक सिचुएशन है वो इम्प्रूव हो सकती है। तो ये लोग जो है दूर रहे इस आंदोलन, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, लोगों की भागीदारी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और 1907 अगस्त, आपका भी मैंने आपको बताया, 7 अगस्त 1905 में यह आंदोलन की शुरुआत हुई कलकत्ता टाउन हॉल से, और 1908 तक आते आते ये आंदोलन जो था वो समाप्त हो ही गया, ठीक है, 1908 तक। लेकिन अब इसमें है क्या, जो अंडरग्राउंड आंदोलन चल रहा था, मतलब जैसे जो क्रांतिकारी गतिविधि चल रही थी उसके बारे में बात हम लोग अभी नेक्स्ट वीडियोस में करेंगे, वो अभी भी कंटिन्यू था। वो वाला जो आपका आ, ये आंदोलन था, क्रांतिकारी जो रेवोल्यूशनरी एक्टिविटी, जो मतलब हिंसा का इस्तेमाल करते थे, बम फेंकते थे, गोली बारूद यूज करते थे अंग्रेजों के खिलाफ, वो वाला आंदोलन चला। लेकिन जो ये आपका मॉडरेट्स और जो एक्सट्रीमिस्ट चला रहे थे वो वाला जो है 1908 तक समाप्त हो गया, ठीक। और 1911 पिछली वीडियो मैंने आपको बताया था कि 1911 में क्या था, विभाजन को फिर समाप्त भी कर दिया गया था, रद्द भी कर दिया गया था। क्यों करा गया था पिछली वीडियो में है, देख लीजिएगा। तो ये थे आपके फैक्ट। अब यहीं पे हम देखते हैं कौन कौन से पिछले सालों के प्रश्न हैं जो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है।
पहला क्या है आपका, anti partition movement of Bengal, ये कब शुरू हुआ? बंगाल का विभाजन विरोधी आंदोलन कब शुरू किया गया, ये बोला जा रहा है। तो अभी मैंने आपको बताया जो विभाजन विरोधी आंदोलन है वो आपका चालू हुआ है 7 अगस्त 1905 को, ठीक है। स्वदेशी आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन भी इसी दिन चालू हुआ 7 अगस्त 1905, कलकत्ता टाउन हॉल। विभाजन एक्चुअल में कब हुआ है? वो हुआ आपके 16 अक्टूबर 1905। देखिए जो डेट है ना दे दी गई है ताकि आप लोग कंफ्यूज हो सके, तो कंफ्यूज ना होइएगा, डेट थोड़ी बहुत याद रखिए आयोग के पेपर में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Who among, uh, who of the following led the agitation against the partition of Bengal? निम्नलिखित में से किसने बंगाल के विभाजन के खिलाफ आंदोलन का नेतृत्व किया था? अब ऑप्शंस क्या है? सुरेंद्रनाथ बनर्जी, सी आर दास, आशुतोष मुखर्जी, रविंद्रनाथ टैगोर। करा तो बहुत लोगों ने, लेकिन अब ऑप्शंस में से पहचानना है, कभी कभी एलिमिनेट करना होता है। सी आर दास ने भी नहीं करा है, आशुतोष मुखर्जी ने भी नहीं करा है, रविंद्रनाथ टैगोर ने भी नहीं करा है। करेक्ट आंसर क्या बचता है आपका? ए, सुरेंद्रनाथ बनर्जी। मैंने अभी आपको बताया 1903 से लेकर 1905 तक का जो नेतृत्व था उदारवादियों का, उसमें कौन थे? सुरेंद्रनाथ बनर्जी भी थे, के के मित्रा भी थे और पृथ्वीश चंद्र रे भी थे, ठीक। अगला देखते हैं क्या है। कह रहा who was the first to suggest the boycott of British goods in Bengal? Bengal में ब्रिटिश वस्तुओं के बहिष्कार का सुझाव सबसे पहले किसने दिया था? ये तो बहिष्कार का सबसे पहले सुझाव दिया आपके के के मित्रा ने, कृष्णा कुमार मित्रा ने, ठीक है। तो ये ध्यान रखिए, कृष्णा कुमार मित्रा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Vande Mataram became the theme song of the Indian national movement during. Vande Mataram किस भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का थीम गीत बन गया था? मतलब क्या था, जैसे ही आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन स्टार्ट हुआ, तो जब विभाजन भी हुआ 16 अक्टूबर 1905 को, स्वदेशी आंदोलन आपका चल ही रहा था। अच्छा एक चीज ध्यान रखिए, जिस दिन असल में विभाजन हुआ है वो कब है? 16 अक्टूबर 1905, और स्वदेशी आंदोलन उसके पहले 7 अगस्त को है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। लेकिन जुलाई वाले में वो आपकी घोषणा कर दी गई थी, तो ये जो डेट्स बताई ना इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। तो वंदे मातरम लोगों ने उस समय बहुत ज़्यादा गाया था, ठीक है, जब विभाजन जिस दिन हो गया था। तो किस दौरान हुआ, कौन से आंदोलन के दौरान? तो वो है आपका करेक्ट आंसर स्वदेशी आंदोलन, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और बाद में वंदे मातरम जो है हमारे देश का नेशनल सॉन्ग, राष्ट्रीय गीत भी बना। अगला देखते क्या है, बोला जा रहा है the following programmes were launched by the nationalist against the partition of Bengal. Bengal के विभाजन के खिलाफ राष्ट्रवादी, राष्ट्रवादी द्वारा निम्नलिखित कौन कौन से प्रोग्राम लॉन्च किए गए थे, ठीक है, ये बोला जा रहा है। अब देखिए बहिष्कार, बॉयकॉट, ये तो लॉन्च करा ही गया है राष्ट्रवादियों ने, किसके खिलाफ? बंगाल के विभाजन, ये मैंने अभी आपको बताया बॉयकॉट यूज हुआ है। स्वदेशी आंदोलन भी यूज हुआ है, ठीक, स्वदेशी भी हुआ है। फिर आपका जो राष्ट्रीय शिक्षा है, नेशनल एजुकेशन, राष्ट्रीय शिक्षा, इसका भी इस्तेमाल हुआ था। इसमें लोगों ने बोला था कि जो बाहर अंग्रेज लोग शिक्षा दे रहे हैं हम उसको बहिष्कार करते हैं, जो हमारी खुद की शिक्षा होगी हमारी भाषा में हम उसको यूज करेंगे। तो ये जो तीन चीजें हैं ना, पहली, दूसरी और फोर्थ वाली, ये जो सब चीजें ये सब यूज हुई हैं कब? विभाजन, बंगाल के विभाजन का जो आंदोलन है तब। लेकिन जो असहयोग है वो नहीं हुआ, ये तो बाद में गांधी जी करेंगे असहयोग आंदोलन, ठीक है। तो कौन कौन सा करेक्ट आंसर हो गया? 1 2 4। अब देखिए किसमें है, 1 2 4 आपको दिखेगा डी वाले में, ये है करेक्ट आंसर हो गया आपका डी, 1 2 4, तो ये ध्यान रखिए।
अगला देखते क्या है, कह रहा who was the leader of Swadeshi movement in Madras. Madras में स्वदेशी आंदोलन के नेता कौन थे? तो अभी बताया कौन थे आपके, चिदम्बरम पिलाई, ये ध्यान रखिए। पूना और बॉम्बे में कौन है? तिलक है। पंजाब में कौन थे आपके? लाला लाजपत राय, अजीत सिंह, और फिर आपके दिल्ली में सैयद हैदर राजा। तो सभी नाम जो है इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अब क्या बोला जा रहा है, ये लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। Which of the statement is not correct regarding Swadeshi movement. स्वदेशी आंदोलन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, मतलब कौन सी चीज सही नहीं है। Some specific Muslims were joined in it, मतलब कुछ खास मुसलमानों शामिल हुए थे। मैंने आपको बताया ज्यादातर लोग दूर रहे तो कुछ ही लोग शामिल हुए, तो ये जो स्टेटमेंट है ये करेक्ट है, ठीक। लेकिन पूछा क्या जा रहा है कि कौन सी करेक्ट नहीं है, कौन सी सही नहीं है, आप लोग इसी में गलती कर देते हो। महिलाओं ने भी इसमें पार्टिसिपेट करा है, हिस्सा लिया है, तो ये भी सही है। फिर neither this movement affected Bengal, हाँ बंगाल के जो आपके किसान थे उसको प्रभावित नहीं करा था इस आंदोलन ने, तो ये वाला भी सही है। लेकिन अब बोला जा रहा है it was limited to Bengal, ये बंगाल तक ही सीमित है, ये गलत है क्योंकि बंगाल के बाहर भी आंदोलन गया है, पूना में, बॉम्बे में, पंजाब में, दिल्ली में, मद्रास में, तो ये वाला हो जाता है गलत स्टेटमेंट। लेकिन क्वेश्चन के हिसाब से करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा, क्योंकि इसमें तो बोला जा रहा है कौन सा सही नहीं है, कौन सा सही नहीं है, वो है आपका डी, ये सही नहीं, ठीक है, ये था आपका करेक्ट आंसर। अब ये थे आपके पूरा फैक्ट कंसेप्ट स्वदेशी आंदोलन को लेके। क्या हम लोगों ने पिछले सालों के प्रश्न भी देख लिए। अभी भी अगर आपका कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो लाइक करिएगा, चैनल सब्सक्राइब, अपने दोस्तों को भी इस सीरीज के बारे में बताइए। यहीं पे मैं वीडियो भी खत्म करता हूँ। नमस्कार।